आपने कई पहलवानी और कुष्टी के प्रतियोगी ताय देखी होंगी लेकिन आज जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं ये पहलवानी से कई गुना ज्यादा अलग और रोमान चक है पहले आप खुद देखिए इस पहलवान का ये खतरनाक कारणामा देखा अपने कैसे ये पहलवान इतने भारी चैक्टर को अपने शरीर के पार कर लेता है ये देखने में जतना खतरनाक लगता है उससे कहीं ज्यादा खतरनाक है ये पहलवान अली मुहमद है और ये प्रतियोगिता बिहार के रोतास की है जहां करगहर के जगजीवन राम स्टेडियम में कुष्टी प्रतियोगिता के दौरान महिला पहलवानों के साथ पुरुष पहलवानों ने भी जम कर दाउपेच दिखाये लेकिन इस दौरान पंजाब के जालंदर से आये मुहमद अली ने जो कार नामा कर दिखाया उसे देख वहां हर किसी ने मानो दातों तले उंगलिया दबाली हो ये पहलवान कभी ट्राक्टर के नीचे लेट जाता है तो कभी भारी इटों से खुद पर वार करता है इतना ही नहीं चलते वे ट्राक्टर को रोग भी लेता है ऐसे कर तब देख वाके कोई भी दंग रह जाएगा जैसे किसी ने नामुम्किन को मुम्किन कर दिया हो सबसे हरानी की बात तो ये है कि ट्राक्टर के नीचे आने के बाद भी इस पहलवान के शरीर में एक खरोच तक नहीं आई जब हमने पहलवान अली से बात की तो उन्होंने बताया कि इसकी लिए वो 18 साल से लगातार प्रैक्टिस करते आए हैं और ऐसे और भी कई तरह के स्टंट करते रहते हैं आप भी सुनिए पहलवान अली मुहंबद ने क्या कहा बतादे रहतास में ऐसे कर्तब दिखाना नई बात नहीं है इसे पहले धावा गाओ के रहने वाले संतोश पहलवान ने भी ऐसे कई कर्तब कर लोगों के बीच सुर्ख्या बटोरी थी और अब अली ने भी इस प्रतियोगिता में खतरनाक स्टंट कर सब को चौका दिया है यहिपने रहता है